हलो दोस्तों भारत अपडेट से अलम आपका स्वागत है और दोस्तों आज की ये अभी सुभा की ये तीसरी अपडेट यहां पे रहने वाली है तो चलिए शुरू करते हैं बताता हूं आपको क्या ये अपडेट यहां पे रहने वाली है तो दोस्तों ही मार्चल में बहुत जल्द ही विकेंसीज भरी जाएंगी तो चली देख लेते हैं कुम सी विकेंसीज हैं और कितनी विकेंसीज हैं कब भरी जाएंगी तो सीधी भरती से भरेंगे ड्रग इंस्पेक्टरों के 17 ठीक है तो ड्रग इंस्पेक्टरों के 17 ठीक है तो ड्रग इंस्पेक्टरों के 17 ठी जाएंगे लोक निरिम मैं मैं अनुभन से 22 कनिष्ट कार्याले सहाइक आई टी के पद भरे जाएंगे ठीक है सहाइक आई टी के पद भी इसमें अलग से भरे जाएंगे और मंत्री मंदल ने बिभिन श्रेणियों के 45 पदों को दी मंजूरी तो ड्रग इंस्पेक्टरों के 17 पद है आई टी के कनिष्ट अगारले साइक आई टी के 22 पद है और टोटल यहां पर नहीं बोला है कि 45 पदों पद जो हैं भरे जाएंगे ठीक आप 45 वेकेंसी टोडल नम्परों वेकेंसी यहां पर भरी जाएंगी बहुत ही जल्ट इन्होंने मंजूरी दे दी है इन वेके जालते हैं तो जैसे ही इनकी अड्विटिस्मेंट निकालेंगे यह तो मैं आपको बता दूँगा ठीक है और आगे देख लेते हैं तो हिमाचर प्रदेश मंत्री मंदल ने सवास्त्य सुरक्षा बी नियम विवाग में ड्रग इंस्पेक्टरों के 17 पद भरने का फैंसल ल पोस्टेज है वेकेंसिज हैं भरी जाएंगी इससे राज्य में दवाईयों की गुणबत्ता बनाए रखने और इस क्षेत्र में दिग्राननी की कड़ी विवस्ता लागू होगी और कैबिनेट ने हिमाच्यो प्रदेश लोक निर्मान विवाग में अनुमन आधार पर सीदी भरती से 22 कनिस्ट कार्याले सहाइक आ.ईटी के पदों को भनने की सभिकृती भी प्रदान की है तो 22 यहाँ पे कनिष्ट कार्याले साहिक आईटी के पद भर जाएंगे 22 ठीक है कैबिनेट ने बन विभाग में सीधी भरती के माद्यम से हिमाचल प्रदेश बन सिवाओं के साथ पदों को भरने का भी निर्ने लिया है तो यहाँ पे जो है बन विभाग में भी कैबिनेट ने साथ पदों को बनने का निर्ने यहाँ पे लिया है तो यहाँ पे बहुत अच्छी यह जानकारी दी है अपडेट दी है मंत्री मंडल में यह फैंसले लिये गए हैं तो अभी आप फिलहाल बेट कीजिए कि कब तक यह अड़िजमेंट आती है और जैसे ही अड़िजमेंट आएगी तो मैं आपको बता दूँगा ठीक है और यहाँ पे बाकी और ज्यादा जरूरी कुछ नहीं बस एक है कि धारा 118 से नहीं होगी कोई भी छेड़ छाड़ तो मंत्री मंडल की बैटक में धारा 118 को लेकर परस्तुती भी दी गई स्वास्ते मंत्री बिपिन सिह परमाना बताया कि इन्वेस्टर मीट में अगर अधिक निवेश आएंगी तो धारा 118 से कोई भी छेड़ खाने नहीं होगी उन्होंने कहा कि सरलेकरण की दिशा में आगे बढ़ा जा रहा है उसी दिशा में आगे बढ़ा जाएगा तो में बात तो यहाँ पर यहाँ पर वेकेंसिज की थी कि यहाँ पर 45 वेकेंसिज है भरी जाएगी बहुत ही जल्द मंत्री मंडल की तरफ से नेरने लिया गया है तो दोस्तों अगर आपके वीडियो ची लगे तो इसे लाइक शेर और चैनल को सब्सक्राइब जू करिएगा मेरे लेटेस्ट अपडेट्स के लिए थेंक यू